जी हाँ, जब दिन में मौसम साफ हो, उत्तर पश्चिम दिशा से ठंडी हवा चल रही हो और दोपहर बाद हवा का चलना बंध हो जाए, तो उस रात पाला पढ़ने की संभावना रहती है पाला पढ़ने से हमारी फस्टनों को 90 प्रतिशत तक नुकसान हो सकता है पाला पढ़ने की संभावना होने पर खेत में हलकी सचाई करें और फसल पर घुलनशील गंधर दो ग्राम प्रति लीटर की दर से पानी में खोल बना कर छिड़काव करें या थायो जूरिया 500 पीपीम यानि आधा ग्राम प्रति लीटर पानी में खोल बना कर छिड़काव करें पोध शालाओं और नरसरी को पाले से बचाने के लिए टार्ट, पॉलिथिन या सरकंडे से ढखें सबजी की फसल मल्च पर लगाएं और उन्हें लो टनल से ढख कर लखें खेत की उत्तर पश्चिम दिशा की मेड़ पर टार्टियां लगाएं स्थाई उपाई के तौर पर खेत की उत्तर पश्चिम दिशा में ही बड़े पेड जैसे खेजडी, नीम, अरडू, शीशामादी लगाएं और इनके बीच बीच में खेरी आदी, जारी नुमा व्रिक्ष लगाएं अधिक जानकारी के लिए किसान कॉल सेंटर के दूरभाश नंबर 180-180-1551 पर संपर्क करें